जासु नाम जपी सुनहु भवानी, भव बंधन काट ही नर्ग्यानी, तासु दूत की बंद तरुआवा, प्रभु कारज लगी कपी ही बंधावा, जय श्री राम। प्रिय भक्तों, आज हम आपको प्रभुश्री हनुमान जी महाराज का एक चमतकारी उपाय और उसका चमतकारी पाठ बताने जा रहे हैं। यह पाठ और उपाय एक ऐसा सुरक्षा कवच है, जिसको महीने में मात्र एक मंगलवार करने से ही व्यक्ति के जीवन के सभी संकट वकष्ट मिट जाते हैं। यह उपाय सभी प्रकार की परेशानियों को खत्म कर देता है, और कैसा भी दुरभाग्य हो उसे ततकाल सौभाग्य में बदल देता है। ग्रहों की चाल आपके विपरीत चल रही है, फिर चाहे वह शनी की साड़े साती हो या राहु केतु की महादशा चल रही हो, जीवन में सभी तरफ संकट और अंधकार के सिवा कुछ नजर नहीं आता। इस उपाय के प्रभाव से जीवन की सभी मुसीवत और संकट तुरंत ही खत्म हो जाएंगे, जीवन के सभी अंधकार तुरंत मिट जाएंगे, क्रूर ग्रहों की दशा और जीवन में चल रही परेशानियों से शीग्र से ही मुक्ति मिल जाएगी, वह लोग जरूर करें जो जीवन में हमेशा दुखी और निराश रहते हैं, जीवन में बड़ी प्रियभक्तों से निवेदन है कि आज से ही संकट मोचन प्रभुश्री हनुमान जी महाराज का सच्चे मन से ध्यान करके सिर्फ मंगलवार को उपाय करके देखिए, प्रथम मंगलवार से ही असर दिखेगा, प्रभुश्री हनुमान जी महाराज की अग्भुद कृपा से आपकी चिंता तुरंत में काटने लगेगी जीवन में सुख एवं समरिद्धी की बरसाथ होने लगेगी जीवन में सुख ही सुख होगा आपके जीवन की सारी परेशानियों को संकट से मुक्ति पाकर जीवन को सुखमय बनाने के लिए संकट मोचन प्रभू श्री हनुमान जी महाराज के चमतकारी उपाय को बहुत ही ध्यान से सुने इस उपाय को महीने में एक मंगलवार को करना है इस उपाय को करने से जीवन में कैसी भी परिशानी हो, कैसा भी कष्ठ हो हमेशा हमेशा के लिए मिट जाएगा इस चमतकारी उपाय को जाने से पहले आप सभी प्रिय भक्तों से निवेदन है कि सनातन धर्म से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल ग्यान गुरू मंत्रा को जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में राम राम लिखकर अपनी हाजिरी अवश्य लगाएं प्रिय भक्तों उपाय इस प्रकार हैं मंगलवार के दिन सुबह नहाध होकर स्वच्छ हो जाएं फिर प्रभुश्री हनुमान जी महाराज के मंदिर जाएं और प्रभुश्री हनुमान जी को सिंदूर और चमेली का तेल मिलाकर चोला चड़ाएं संध्या काल के समय सूर्यास्त के बाद अपने घर पर हनुमान जी के चित्र के सामने बैठ कर संकट मोचन हनुमान अश्टक का पाट करें प्रभुश्री हनुमान जी महाराज को गुड़ चने का भोग लगाएं और आरती करें यह पाट रोज करने से आपके सभी संकट सभी प्रभुश्री हनुमान जी महाराज की कृपा से हमेशा के लिए कट जाएंगे इस पाट को नियम पूरवक रोज करने से आपको अधिक लाब प्राप्द होगा प्रिय भक्तों अगर आपको हमारी यह जानकारी अच्छी लगी है तो कमेंट में राम जी की जय जरूर लिख थन्यवाद